Hey everyone, welcome to my channel. तो गाइस, इस वीडियो में आज हम लोग बात कर रहे हैं weight loss में आप छोले की रेसिपी कैसे बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से बताऊंगी और ये जो रेसिपी है गाइस, इससे आपका weight loss भी रहेगा और आपको फ़ायदा भी करेगा। तो सबसे पहले मैंने जो चने थे उनको सुबह भिगो दिया था, अब मैं शाम को बना रही हूँ और उनको मैंने बॉईल कर लिया था। और जब भी आप बॉईल करें तो इसमें खाने का सोडा ज़रूर डालें, आधे से आधा चम्मच, मतलब दो चार चुटकी। इससे क्या होगा, आपको एसिडिटी वगैरह नहीं बनेगी और आपको ये नुकसान भी नहीं देंगे। तो मैंने इनको अच्छे से बॉईल कर लिया है और एक बर्तन में निकाल लिया है, आप देख सकते हैं। उसके बाद हमने लिया है यहाँ पे लहसुन प्याज का पेस्ट बनाया है। इसके अंदर मैंने थोड़ी सी लाल मिर्च, धनिया, हल्दी और थोड़ा सा हींग ऐड कर दिया है। ठीक है, यहाँ पे मैंने लिया है प्याज और हरी मिर्च को मैंने ग्रेट कर लिया है। ये आपके weight loss में हेल्प करेगी हरी मिर्च, इसलिए मैंने इसको इस, इस तरीके से ग्रेट करा है। यहाँ पे मैंने दो टमाटर लिए हैं, उनको ग्रेट कर लिया है और कुछ कड़ी लीव्स लिए हैं। हमारे यहाँ बोला जाता है कि सिर्फ कड़ी में कड़ी लीव्स डालो, बट इनको क्या करूँगी, जब मैं सब्ज़ी बन जाएगी मैं इनको अपने लिए निकालूँगी क्योंकि मैं weight loss पे हूँ। फिर हमने लिए हैं यहाँ पे ज़ीरा और थोड़ा सा कसूरी मेथी पाउडर। तो हमने यहाँ पे रख दिया है एक कुकर। तो गाइस, हमने कुकर रख लिया है और मैं अपनी जो रेसिपीज़ हैं वो सारी ऐसी शेयर करती हूँ कि फैमिली भी खा ले और हम भी खा लें, क्योंकि अलग अलग बनाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसमें हम डालेंगे ऑयल। तो मैंने इसमें ऑयल डाल लिया। तो आज बाहर का मौसम बहुत ही बढ़िया हो रहा है, एकदम मस्त वाला, बारिश हो रही है बहुत अच्छी और हम इसको भी इंजॉय कर रहे हैं। तो देखिए, इसमें धुआं आने लग गया है। अब हम इसमें डाल देंगे ये ज़ीरा। जीरा डालना बहुत ज़रूरी है, इससे भी weight loss होता है आपका। तो जब जीरा आपका ब्लैक होने लग जाए तब हम इसमें डाल देंगे ये मसाला जो हमने बनाया था। तो हमने इसमें ये डाल दिया है। इसके बाद कड़ी लीव्स डाल देंगे। आप चाहे तो इनको तेल में भी फ्राई करके पहले डाल सकते हैं। तो ये बस साइड में फ्राई हो जाएंगे। इसको अच्छे से हम फ्राई होने देंगे। तो इसके बाद हम डालेंगे इसमें लहसुन प्याज और हमने जो टमाटर डाला था, एकदम सिंपल वे में बना रहे हैं जैसे कि गांव में लोग बनाते हैं और एकदम सिंपल तरीके से बनाते हैं और बहुत ही यम्मी बनती है ये रेसिपी। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फैमिली में रह के weight loss करना बहुत मुश्किल हो जाता है, जिस वजह से हम लोग weight loss नहीं कर पाते हैं। बट मैं क्या करती हूँ, अपने बच्चों के लिए भी इसमें से बनाती हूँ, अपने फैमिली के लिए बनाती हूँ और अपने लिए भी बनाती हूँ। तो देखिए, weight loss भी होगा बहुत अच्छे से। अब हम इसको ढक के थोड़ी देर के लिए रख देंगे। तो गाइस, मसाला जो है हमारा फ्राई हल्का हल्का हो गया है। तो मैंने इसमें दो टमाटर कट कट के डाल दिए हैं क्योंकि मुझे टमाटर की क्वांटिटी कम लग रही थी।
गाइस हमारा जो मसाला है वो भुनकर बिल्कुल तैयार हो गया है अच्छे से। देखिए आप देख सकते हैं टमाटर भी हल्के हल्के गल गए हैं। तो अब इसको थोड़ा सा फ्राई होने देते हैं। फिर हम क्या करेंगे, जो छोले थे उसमें मैंने थोड़ा कसूरी मेथी डाल दिया और थोड़ा सा दालचीनी पाउडर डाल दिया। अगर आपकी फैमिली वाले उसको पसंद नहीं करते हैं तो आप जब अपने लिए खाना निकालें कटोरी में तो उसमें थोड़ा दालचीनी पाउडर, थोड़ा काली मिर्च पाउडर डाल लीजिए। उससे क्या होगा कि आपका जो weight loss होने में हेल्प मिलेगी और आपका खाना एकदम हेल्दी बन जाएगा। तो हमारा मसाला बिल्कुल तैयार है। तो अब हम इसके अंदर छोले डाल देंगे और इसमें हमने कसूरी मेथी डाल दी है ऑलरेडी। आप चाहें तो इसमें गरम मसाला या आपके घर में जो मसाला होता है ऐड, वो डाल लीजिए। और बस अब हम इसको ढक के रख देंगे और हमारी रेसिपी बिल्कुल बनकर तैयार हो जाएगी और ये हो जाएगा हमारा डिनर। तो गाइस मैंने अपने छोलों को एक बर्तन में कर लिया है और हमारे छोले बिल्कुल बनकर तैयार हैं।
तो आप एक कटोरी छोले और आधा बाउल चावल और एक रोटी के साथ इनको एंजॉय करिएगा। तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी, सिंपल वे में मैंने बिल्कुल बनाई है। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और इसको नींबू के साथ एंजॉय कीजिएगा। Thank you so much watching my video. Bye bye.